हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके चैनल Shrishti Kitchen में। फ्रेंड्स, जैसा कि आपको देख के पता चल गया होगा कि आज हम कटहल की सब्ज़ी बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, कटहल की सब्ज़ी बनाने के लिए हमें क्या-क्या इंग्रेडिएंट चाहिए तो उसको देख लेते हैं। तो कटहल को मैंने छील के कट कर लिया है। सबसे पहले इसको हम धुल के इसको बॉयल करेंगे। तो इसको मैंने छोटे-छोटे पीसेस में कट किया है और इसको मैंने धुल लिया है। और इसको एक सीटी आने तक इसको हम गैस पे रखेंगे। और इसमें मैंने थोड़ा सा पानी डाल दिया है। आप इसमें थोड़ा सा नमक भी डाल सकते हैं। और इसको बंद करके हम इंडक्शन पे रखेंगे। एक सीटी आ चुकी है, अब इसको हम बंद कर देंगे। तो फ्रेंड्स, मैंने प्याज लिया है, लहसुन, एवरेस्ट मसाला, खड़ा मसाला, अदरक, मिर्ची। तो सबसे पहले हम प्याज का पेस्ट बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, तेल अच्छे से गर्म हो चुका है और कटहल को हम फ्राई कर लेंगे। हल्का सा ही फ्राई करेंगे। और गैस का फ्लेम मैंने हाई पे ही रखा है। तो कटहल को मैंने फ्राई कर लिया है। अब इसको हम निकाल लेंगे। तो देख सकते हैं, बहुत हल्का सा ही मैंने फ्राई किया है और तेल अच्छे से गर्म हो गया है। अब इसमें हम प्याज डालेंगे। प्याज को मैंने मिक्सी में पीस लिया है। तो सबसे पहले हम इसमें कुछ खड़े मसालों का तड़का लगाएंगे। तो बड़ी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च, लौंग, तेज़पत्ता, मसाले अच्छे से पक जाएं तो इसके बाद हम इसमें प्याज डालेंगे। तो इसके बाद इसमें प्याज का पेस्ट डालेंगे और इसको हम अच्छे से भून लेंगे। और फ्रेंड्स, मैंने गैस का फ्लेम हाई पे ही रखा है और इसको हम लगातार चलाते रहेंगे। तो इसको हम लगातार चलाते रहेंगे जिससे प्याज हमारा जले ना। तो इसी पॉइंट पे अदरक, लहसुन, मिर्ची का हम पेस्ट डालेंगे और इसको भी अच्छे से भून लेंगे और इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। तो प्याज को अभी हम और पकाएंगे और इसी पॉइंट पे हम हल्दी का पाउडर डालेंगे।
और थोड़ी सी हम इसमें शिमला पाउडर डालेंगे और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आप मेरे वीडियो देख रहे हैं तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें और बेल आइकन को प्रेस कर दें, जिससे मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगी सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचेगा। और जिन फ्रेंड्स ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो इसके बाद फ्रेंड्स हम इसमें एवरेस्ट मसाला डालेंगे। आपको जो मसाला पसंद हो आप उसको डाल सकते हैं और इसको भी हम अच्छे से पका लेंगे। तो सबसे लास्ट में इसमें हम खड़े मसाले डालेंगे। खड़े मसालों को फ्रेंड्स मैंने रोस्ट करके इसको पेस्ट लिया था और इसको डालने से फ्रेंड्स सब्ज़ी का टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है। और इसको भी हम थोड़ी देर के लिए पका लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं बहुत अच्छे से मसाला हमारा पक गया है, क्योंकि मसाले से तेल अलग हो गया है। अब इसमें हम कटहल मिक्स करके इसमें हम पानी डालेंगे। तो पानी आप उसी हिसाब से डालें जिस हिसाब से आपको ग्रेवी चाहिए। तो इसमें हम ज़्यादा पानी नहीं डालेंगे क्योंकि कटहल बहुत अच्छे से पका हुआ है। तो इसमें हम थोड़ा ही पानी डालेंगे। तो थोड़ा सा पानी इसमें और हम डालेंगे। इसके बाद इसमें हम नमक डालेंगे और नमक को मिक्स करके हम इसको ढक देंगे और गैस का फ्लेम स्लो कर देंगे और इसको हम धीमी आंच में 10-15 मिनट तक इसको पका लेंगे। तो इसको मिक्स करने के बाद इसको हम ढक देते हैं और इसको बीच-बीच में चेक करते रहेंगे हम। तो फ्रेंड्स kathal ki sabji हमारी अच्छे से पक गई है और बहुत ही डिलीशियस हमारी kathal ki sabji बनी हुई है। आप इसको चावल, रोटी, पूड़ी, पराठा किसी के भी साथ खाएं, आपको बहुत पसंद आएगा। तो फ्रेंड्स चल रहे हैं इसको एक बाउल में सर्व करते हैं। तो फ्रेंड्स आप इसको ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक सब्सक्राइब करना ना भूलें। दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करें और कमेंट करके बताएं आपको kathal ki sabji की recipe कैसी लगी।